Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक ही होंगे। दोस्तों Shankar electronic चैनल पे आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों आप लोग के सामने में फिर दोबारा ऑनलाइट torch लेकर आया हूं, जो इसमें समस्या है कि बटन काम नहीं कर रहा है। तो देखिए बटन को मैं जला रहा हूं दाब करके बटन को, तो ये एक ही डायरेक्ट होता है और एक नहीं जलता है। देखिए आगे वाला जो लाइट है डायरेक्ट है और पीछे वाला बल्ब जल रहा है और बुझ रहा है। तो देखिए आगे वाला जो बल्ब है इसमें बटन तो काम करता है मगर ये ऑन ऑफ नहीं हो रहा है आगे का लाइट। तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है तो मैं आपको बताऊंगा, तो मेरे वीडियो में बने रहिए। तो मैं आपके सामने इसको खोल रहा हूँ। तो देखिए बैटरी को ओपन कर रहा हूँ। तो इतना छोटा प्लेट है कि नज़र नहीं आता है सही से बनाने में। तो मैं फिर भी आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। तो देखिए इसको मीटर को, जो डिजिटल मीटर है, वोल्टेज रेंज पे मैं सेट कर चुका हूँ पहले से, और उसमें वोल्टेज मैं चेक करूँगा कि कितने वोल्टेज आ रहा है इस पर। तो देखिए मैं वोल्टेज चेक करने जा रहा हूँ कितना वोल्टेज आ रहा है। टू पॉइंट सेवेंटी वोल्टेज देखिए बता रहा है। तो इसको मैं अब मैं डिजिटल मल्टीमीटर का जो पोल होता है रेड वाला, बैटरी के प्लस पे लगा करके मैं अब मैं प्लेट में चेक कर रहा हूँ कि कितना वोल्टेज मास्फेट पे आ रहा है दाहिने साइड में। तो दाहिने साइड में देख रहा हूँ कि तीन अट्ठासी है, देखिए तीन अट्ठासी बता रहा है। अब बाएं साइड में देख रहा हूँ तो दो इक्यानवे बता रहा है। देखिए दो सतासी बता रहा है कहीं, तो हर पोल पर अलग अलग बता रहा है। इधर बाएं साइड में दाएं साइड में वोल्टेज अलग है। तो दोनों ओर वोल्टेज हमें बराबर चाहिए। तो देखिए वोल्टेज मैं चेक कर रहा हूँ, तीन अट्ठासी बता रहा है मास्फेट पे। अब बाएं साइड में मैं देख रहा हूँ कि दो इक्यानवे बता रहा है। तो वोल्टेज में अंतर है, दोनों ओर के वोल्टेज बराबर चाहिए। वोल्टेज बराबर नहीं मिलेगा तो स्विच सही से काम नहीं करेगा। तो मैं आपको जला कर दिखा रहा हूँ। तो आगे वाला जो बल्ब लगा है, एल ई डी बल्ब ग्लो हो रही है। आगे का बल्ब डायरेक्ट है, जो बटन ऑफ ऑन नहीं हो रहा है। अब बैक लाइट ऑन ऑफ हो रहा है। तो देखिए मैं चेक कर रहा हूँ, पहले मैं इसको वायर को हटा करके चेक करूंगा, प्लस वाला। अब मीटर को मैं कंटिन्यूटी कर लिया हूं, अब चेक करूंगा कि कितने। तो देखिए कंटिन्यूटी बता रहा है दो सौ संतानवे, और कहीं अलग ही बता रहा है नौ सौ, कहीं आठ सौ कुछ बता रहा है। तो ये इधर का शॉर्ट बता रहा है, इधर का मॉसफेट शॉर्ट बता रहा है। अब मैं इधर चेक करूंगा दाहिने ओर, दाहिने साइड में कंटिन्यूटी मैं आपको चेक करके बता रहा हूँ, चार सौ ग्यारह बता रहा है। तो देखिए मैं घुमाकर पोल को मैं चेक कर रहा हूँ तो कुछ नहीं बता रहा है, मतलब ये सही है दाहिने ओर। अब इसको मैं चेक करूँगा फिर बायां वाला। देखिए सर्किट गया है आईसी ओर, वो आईसी है, मेन इसका आईसी है जो कंट्रोल करता है। अब मैं फिर मैं चेक कर रहा हूँ कि देखिए बात वही है, लाइट डायरेक्ट जल रही है। फिर से मैं चेक कर रहा हूँ, लाइट जल रही है, अब बैक लाइट अच्छा काम कर रहा है। तो इसमें ट्रांजिस्टर को निकालूंगा चेक करने के लिए फिर से। तो देखिए मैं पेस्ट को लगा दिया हूँ, तो अपने माध्यम से आप निकाल सकते हैं। मैं ब्लोअर का यूज कर रहा हूँ। इस ब्लोअर का ज़्यादा हीटिंग ना करें, नहीं तो आईसी जल भी सकता है। तो मैं इस ट्रांजिस्टर को निकाल चुका हूँ, इसमें से जो बोर्ड होता है। अब मैं इसको चेक कर रहा हूँ एनालॉग मीटर से। एनालॉग मल्टीमीटर से मैं चेक करने जा रहा हूँ। तो इतना छोटा है पार्ट्स कि ये छटक के इधर उधर भाग रहा है। तो देखिए आपको मैं चेक करके बता रहा हूँ किस प्रकार ये चेक होगा, क्योंकि बोर्ड में सही से चेक नहीं हो पा रहा था। तो इसको मैं अच्छी जगह पर सेट करके चेक कर रहा हूँ। तो पिन स्टार्टिंग बता रहा है, ये ट्रांजिस्टर साठ बता रहा है, ये ट्रांजिस्टर साठ है। जैसे हम जेड एन चौवालीस नापेंगे वैसे ही इसको भी नापेंगे। देखिए फिर से मैं चिपका कर दिखा रहा हूँ आपको कि कहीं बल्ब जल तो नहीं रहा है, तो नहीं जला। अब मैं आपके सामने में लेकर आया हूँ मोदी लैम्प का प्लेट जो होता है सर्किट, इसमें वो चीज़ लगा हुआ है। देखिए वही चीज़ मैं मास्फेट को निकाल रहा हूँ। इस मास्फेट को निकाल करके फिर इसको मैं चेक करूँगा।
मास्फेट को ज़्यादा हीट ना करें, नहीं तो ख़राब ही हो सकता है। तो हम इसको पहले चेक करेंगे कि क्या ये मास्फेट सही है कि ख़राब है। तो देखिए ये कंटिन्यूटी सही बता रहा है। अब मैं पोल को घुमाकर चेक कर रहा हूँ, मतलब ये जेड एन चवालीस जैसा पी पचपन जैसा काम कर रहा है। तो जैसे वो काम करता है ऐसे भी काम करता है। तो आप इसे ऐसे ही नाप सकते हैं जैसे जेड एन चवालीस नापते हैं ट्रांजिस्टर। तो मैंने अब इसको नाप करके मैं इसको सेट करूँगा और मैं इसको सोल्डरिंग करूँगा। तो सोल्डरिंग करने के बाद मैं इसको देखूँगा कि क्या ये जलेगा कि नहीं जलेगा, फिर से लाइट सही होगा कि नहीं होगा। पतला आयरन से यूज कर रहा हूँ ताकि ये जो मास्फेट होता है छोटा एस एम डी मास्फेट, ये ख़राब ना होने पाए। इसमें पतला ही आयरन काम करेगा, अच्छा काम करता है पतला आयरन से। तो देखिए मैं इसको मैं अब देखिए नहीं बुझ रहा है, डायरेक्ट नहीं होगा। अब मैं इसको मैं चेक करूँगा, इसका बैटरी को मैं सोल्डरिंग कर लूँ तार को, तब मैं चेक करूँ।
इसमें पतला आयरन काम नहीं कर रहा, चिपक नहीं रहा है बढ़िया से।
तो इस पर मोटा ही आयरन काम कर रहा है। तो देखिए मैं मोटा आयरन को यूज कर रहा हूँ साठ वाट के। अब मैं चेक करूँगा इसको कि क्या बटन ऑन ऑफ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो देखिए ये बटन ऑन ऑफ होने लगा। यदि ये बीमारी आपको मिलेगा तो आप ऐसे ही बना सकते हैं। यदि आपको बीमारी जैसे मोटरसाइकिल का बल्ब जो पीछे इंडिकेटर होता है लगा होता है वो डिपर मार रहा है, वैसे ही स्पीड में ये डिपर मारने लगे बल्ब। तो ऐसे ही बीमारी अलग होती है बीमारी उसका। तो ऐसे बीमारी होगा आपके पास torch में तो कमेंट कीजिएगा ताकि मैं आपको तीसरा वीडियो बनाकर दे सकूं। तो यदि मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मैं इसको यूज करूंगा, आप चेक करूंगा कि क्या अच्छी तरह से ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं torch को अच्छी तरह से सेट कर लूँ।
ये torch कहीं दूसरे मिस्त्री के पास लेकर गया था।
जो वहाँ मिस्त्री जो है नहीं बना पाया इस torch को, तो मेरे पास भेज दिया।
तो मैंने इस इस torch को बनाकर आपको दिखाया कि ऑन ऑफ स्विच बटन जो होती है नहीं काम कर रहा था। यदि आपका torch में और प्रॉब्लम है, जैसे मोटरसाइकिल का इंडिकेटर स्पीड में चलता है, उससे भी कहीं तेज़ स्पीड इसमें torch में होती है, बहुत तेज़ में चलता है, डिपर मारती है आगे का लाइट चाहे बैक लाइट, तो इसके वीडियो में बताऊंगा यदि आप कमेंट करेंगे तो कि वो वो प्रॉब्लम कैसे सही होगा जो डिपर मारता है बहुत तेज़ में, जो आगे का लाइट और चाहे बैक लाइट, तो अब तो अभी उस समस्या में बटन भी काम नहीं करता है।
तो यदि आपको वो वीडियो चाहिए, तीसरा वीडियो, जो बटन डायरेक्ट हो जाता है, कोई काम नहीं करता है, ख़राब हो जाता है, जैसे लगता है ख़राब हो चुका है, काम नहीं कर रहा है, केवल डिपर ही मारता है, तो उसके लिए कमेंट कीजिएगा, तो उस पर मैं एक वीडियो और बनाऊंगा। यदि आप इस वीडियो से कुछ सीखा है तो मेरे चैनल को Shankar electronic channel like subscribe share करना ना भूलें। यदि आप कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत खुशी मिलती है। धन्यवाद।